सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope दोस्तों आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप WhatsApp पर किसी का नंबर save kiye Bina भी आप उन्हें मैसेज किस तरह से कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आप सभी को कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की भी ज़रूरत नहीं है। आप सभी को वीडियो पूरा एंड तक देखना है। इस वीडियो के अंदर आप डेफिनेटली वो सीख जाएंगे कि आप अपने WhatsApp पर बिना नंबर save kiye किस तरह से मैसेज कर सकते हैं। अक्सर हमें कोई भी अगर किसी भी व्यक्ति से ज़्यादा काम नहीं होता है तो उसके नंबर को हमें save करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, और अगर फिर भी हम उसके नंबर को save कर लेते हैं तो हमारे कॉन्टैक्ट में बहुत ज़्यादा ऐसे अनवांटेड नंबर आ जाते हैं जिससे हमारी कॉन्टैक्ट लिस्ट बहुत ज़्यादा फुल हो जाती है। तो इसके लिए सिंपली आप सभी को क्या करना है, अपने मोबाइल में WhatsApp को चालू कर लेना है। चालू करने के बाद आप सभी को यहाँ पर कोई भी एक क्रिएट कर देना है, ग्रुप बना देना है। जैसे कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक ग्रुप बनाया हुआ है। इस ग्रुप के अंदर आप सभी को क्या करना है, आपको जिसको भी मैसेज करना है उसका नंबर यहाँ पर टाइप कर लेना है। दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं nine one nine one nine one, इस एग्जाम्पल के तौर पर मैंने नंबर टाइप किया है और मुझे इसी के ऊपर मुझे मैसेज करना है। तो सिंपली आप सभी को इसके लिए क्या करना है, सिंपली इसके ऊपर आप सभी को क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप सभी देख सकते हैं आप सभी को WhatsApp एक ऑप्शन दे रहा है चैट विथ ये नंबर, और आप डायरेक्ट उसे WhatsApp पे कॉल भी कर सकते हैं और अगर आपको save करना है तो आप save ही कर सकते हैं। तो हमें नंबर save नहीं करना है, हमें डायरेक्ट चैट करना है, तो सिंपली उसके ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं चैट वाला ऑप्शन खुल चुका है और सिंपली आप सभी का जो भी मैसेज होगा आप वहाँ से सिंपली इसे चैट कर सकते हैं और इस माध्यम की वजह से आपको कभी भी कोई भी नंबर save करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों वीडियो आप सभी को कैसी लगी आप कमेंट में ज़रूर बताइए और अगर इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना आपको पसंद होगा तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।